नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। हिंदुस्तान और कनाडा के बीच बवाल मचा हुआ है, खबर तो आप जान ही रहे होंगे। अभी छह घंटे पहले ही ऐसा लग रहा है कि पहले से ही स्क्रिप्ट तैयार थी। वॉशिंगटन पोस्ट ने एक आर्टिकल पब्लिश किया जिससे दो बातें साफ-साफ समझ में आ रही हैं। पहली चीज ये कि अमेरिका और कनाडा डरा हुआ है कि जो अपने घर के अंदर ये खालिस्तानी आतंकवादियों को, इन दलालों को जो पनाह दे रखा है, उसकी कभी भी मौत हो सकती है। और जब डर लगता है तो आदमी क्या करता है, चीखता है, चिल्लाता है। यही काम कनाडा कर रहा है और यही काम अमेरिका की तरफ से हो रहा है। कई सारे लिस्ट बन, बन रही है कि इसको टारगेट किया जा रहा है, उसको टारगेट किया जा रहा है। कनाडा में तो ये वहां का पप्पू जस्टिन ट्रूडो, वो तो पागल ही हो गया है। पता नहीं वो किस तरीके की राजनीति करने की कोशिश कर रहा है, कनाडा को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है अपनी घटिया राजनीति, अपनी कुर्सी को बचाने के चक्कर में। वहां चुनाव होने वाले हैं और उसकी रेटिंग डाउन हो रही है, तो ये इस तरह के हथकंडे पे उतर आया है कि जिसका न कोई सिर है न कोई पैर है। लेकिन प्रोपेगेंडा करने के लिए वॉशिंगटन पोस्ट सीधे-सीधे कूदता है और ये कहता है कि जो कनाडा में खालिस्तानियों को जो भेजा जा रहा था ऊपर, ये कई सारे लोगों की मौत जो हो गई, और ये पन्नू, ये पाकिस्तानी कीड़ा, इसकी, इसको भी मारने की साजिश रचने में ये रॉ के अधिकारी, एम्बेसी के अधिकारी और इस बार तो अमित शाह का नाम ले लिया है। अब इनको समझ में नहीं आ रहा है ट्रूडो को, क्या आपने कहा किस बिल के अंदर आपने हाथ डाल दिया है, अंदर बहुत ही जहरीला कोबरा बैठा हुआ है, और इसलिए आपने ये हिमाकत की। हिंदुस्तान ने अपने पोजीशन को बिल्कुल हार्ड कर लिया। जो टॉप छह, टोटल छह बड़े-बड़े डिप्लोमेट्स थे, उनको किक आउट किया गया है। वक्त दिया गया है कि अगले सैटरडे तक बाहर नहीं चाहिए रिश्ता।
जहां एक प्रधानमंत्री सनक गया हो, पागल हो गया हो, अपनी कुर्सी को बचाने के चक्कर में, अपने चुनाव के चक्कर में अपने नेशनल इंटरेस्ट को इसने दांव पे लगा दिया है। और उसको सह कौन दे रहा है? वो अमेरिका। अमेरिका बहुत दिनों से ये जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन है और इसके जो वामपंथी चट्टे बट्टे हैं, ये वॉशिंगटन पोस्ट में ये छापने वाले कौन हैं? ये दो, एक ग्रेग मिलर है, देखिए क्या क्या आर्टिकल लिख रहा था पहले, एक गैरी शी है, ये सब हिटमैन है, पता नहीं है किसके लिए काम करते हैं, चाइना के लिए, अमेरिका के लिए तो काम नहीं करते। ये सब एक प्रोपेगेंडा, एक प्रपंच। प्रधानमंत्री मोदी फिर से जीत के आए, पच नहीं रहा है इन लोगों को, पच नहीं रहा है। और ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है कि पिछले एक महीने में करीब डेढ़ सौ नक्सलियों को उड़ाया गया है, उसी के दलाल हैं ये लोग। ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है कि राहुल गांधी बीच इलेक्शन के दौरान वो बाहर चले जाते हैं, अमेरिका जाते हैं और गायब हो जाते हैं छह सात दिनों के लिए। किससे किससे मुलाकात हुई, ये आपको समझना पड़ेगा किस तरह की कॉन्स्पिरेसी पूरी हिंदुस्तान के खिलाफ पूरी दुनिया में हो रही है, पूरी दुनिया में। अब आपने आरोप क्या लगाया है, और ये ऐसे बेवकूफ है, इनको समझ में नहीं आ रहा है कि अमित शाह ऑर्डर करते हैं कि खालिस्तानियों को मारो, और रॉ वाले उसमें टारगेट करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं, सब कुछ करते हैं, और मारने के लिए ये Bishnoi gang को भेज देते हैं। अभी Bishnoi gang का नाम आया है, अचानक से इन लोगों का नींद टूटा है, और अचानक से Bishnoi gang जो है, और वो बिश्नोई वो तो गुजरात के जेल में पड़ा हुआ है, और जेल से बैठे बैठे वो वैंकूवर में लोगों की हत्या करवा देता है, तो समझो कितना पावरफुल व्यक्ति होगा। तो एक मनोहर कहानियां क्रिएट की जा रही है, लेकिन इस मनोहर कहानियां को जानना समझना भी जरूरी है कि आखिर हो क्या रहा है। पहली चीज, डर के मारे हालत खराब है, और ये वामपंथियों को, इस वाशिंगटन पोस्ट को, ये अमेरिका के ऊपर सीआईए के पेरोल पे काम करने वाले चट्टे बट्टे, ये ट्रूडो के चट्टे बट्टे, अगर उनको ये लगता है कि आप अमित शाह का नाम ले लोगे, अजीत डोभाल का नाम ले लोगे, आप ये कहोगे कि हिंदुस्तान की सरकार जो है खालिस्तानियों को मरवा रही है, पाकिस्तानी टेररिस्टों को मरवा रही है, तो लोग कहेंगे हिंदुस्तान के कि अच्छा कर रही है। बहुत दिनों के बाद ऐसी सरकार आई है जो घुस के मार रही है, बहुत दिनों के बाद ऐसी सरकार आई है जो देश के हिसाब से फैसला ले रही है। इनको हिंदुस्तान के बारे में जरा सा भी अकल नहीं है, इनको समझ में नहीं आता है।
आपने ये सोचा कि अमित शाह का नाम देकर कंट्रोवर्सी में आ जाएगा। अरे बेवकूफों, हिंदुस्तान की जनता को मालूम चलेगा कि जिस किसी ने भी, जिस किसी ने भी ये काम किया वो हिंदुस्तान में हीरो हो जाएगा। ये खालिस्तानियों को तुम अपने पनाहगार दो उन्हें। ये Canada अगला पाकिस्तान और अफगानिस्तान बनने जा रहा है। घर के अंदर सांप रखोगे वो तुमको ही डसेगा, ये मत भूलना। लेकिन क्या प्रोपेगेंडा चल रहा है, क्या खबर दिया जा रहा है, दुनिया को फीड किया जा रहा है हिंदुस्तान के खिलाफ। The killing of six separatist in Canada last year was part of a broader campaign of violence against Indian dissidents directed by a senior official in the Indian government and an operative in the country's spy agency, according to Canadian officials who cited intercepted Indian communication and other newly acquired information. Canadian authorities have also identified at least 6 Indian diplom-, diplomats serving in Canada who were directly involved in gathering detailed intelligence on 6 separatists who were then killed, attacked or threatened by India's criminal proxies, Canadian official said. क्या है कहानी इनकी, मनोहर कहानियां कि लोगों को इंफॉर्मेशन लेकर के गैदर करने के बाद जो है उनके ऊपर हमला किया जाता है। हमारे पास कुछ कम्युनिकेशंस आए हैं, भारत की सरकार में एक बड़ा ऑफिशियल कोई है, रॉ का एक ऑपरेटिव है और एक गैंग है, ये सब मिलके ये सब काम करते हैं। किसको मारते हैं? टेररिस्टों को मारते हैं। अरे अकल के अंधों, टेररिस्टों को ही मारा जा रहा है ना। तुम्हारी स्टोरी ही गलत प्रीमाइस के ऊपर है। ये अमेरिका वाले ये ज्यादा ह्यूमन राइट ह्यूमन राइट करे, आप ये बता दो भाई आपने क्यों मारा ओसामा बिन लादेन को पाकिस्तान में घुस के? तब आपको समझ में नहीं आ रहा था। अल जवाहरी को क्यों हत्या की गई? घुस के आप मारते हो तो आप मारो तो आप टेररिस्ट को मार रहे हो, आप हीरो हो, और हमारा टेररिस्ट आपके लिए सोशल एक्टिविस्ट बन जाएगा। तो ये अमेरिका और Canada अपनी इज्जत बचाने के लिए इधर उधर भाग रहा है कि भाई कल कोई और घुस के ना मार दे। पाकिस्तान वाले तो बोलना ही बंद कर दिए, उन्नीस उन्नीस गायब हो गए अचानक। कोई दूध लेकर के निकल रहा है टेररिस्ट, टप से उड़ गया। कोई हॉस्पिटल में है, मालूम चला वहीं खत्म हो गया।
तो ये सारी चीजें हो रही है। क्या कहा? Official described an operational chain in which Indian diplomats in Canada collect intelligence on alleged Sikh separatists that is then used by RAW to identify target for attacks carried out by criminal syndicates led by Lawrence Bishnoi. A senior Canadian official added that the information is being sent to India at almost the highest level. Conversation and text among Indian diplomats include reference to a senior official in India and a senior official in RAW who have authorized the intelligence gathering mission and attack on Sikh separatists, the Canadian official said. Canadian officials identified the senior official in India as Amit Shah. अरे भाई वो ऑफिशियल नहीं है, गृह मंत्री है। स्टोरी भी करते हो ठीक से करो। अमित शाह कोई ऑफिशियल नहीं है, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी के सबसे सफल अध्यक्ष रहे, वो गृह मंत्री हैं, हिंदुस्तान में नंबर टू पोजीशन पे हैं। प्रधानमंत्री मोदी के बाद इस सरकार में सबसे ज्यादा किसी के पास शक्ति है वो अमित शाह हैं। वो आप जो कहानी गढ़ रहे हो, हिंदुस्तानी बड़े ही गर्व के साथ इस चीज को स्वीकार करेंगे कि हमारा गृह मंत्री जो है वो छप्पन इंच का सीना रखता है, घुस के मारता है। ये तुम्हारे चवन्नी छाप रिपोर्ट से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। आपको डर लग रहा है तो पन्नू को हिंदुस्तान को दे दो, पन्नू को हिंदुस्तान को दे दो। टेररिस्टों को घर में रखने का क्या मतलब है? ये कनाडा वाले, ये तमाम सेपरेटिस्ट खालिस्तानी, और ये khalistan मूवमेंट है क्या? ये क्या है? अगर इनकी औकात हो पंजाब में आकर के जाकर के कैंपेन करें खुले खुले रूप से, सिख समुदाय के लोग ही दौड़ा दौड़ा करके भगाएँगे इनको। इनके ऊपर कोई थूकता नहीं और तुम चाटने में लगे हुए हो। अजीब कहानी है। और जो भी कहानी आती है आपने जो है उसे एक मोड़ दे दिया। क्या आगे बताया गया कि मीटिंग सिंगापुर में हुई कनाडा वालों के साथ, किसकी? अजीत डोभाल की। तो जब मीटिंग हुई, तीन चार घंटे मीटिंग चली, तो वो एविडेंस और बातों से, तर्कों से, दलीलों से अजीत डोभाल के ऊपर प्रेशराइज करने की कोशिश कर रहा था ये कनाडा। अजीत डोभाल साहब ने धमकी दिए कि जो मीटिंग में बात हो गई हो गई, बाहर मत बोलना, और ये सारी खबरें बाहर आएगी तो फिर हिंदुस्तान अपने हिसाब किताब से एक्ट करेगा। ये बात पिछले सैटरडे की है और वो बात Canada की सरकार ने लीक किया, इसलिए जो छह बड़े-बड़े अधिकारी इंक्लूडिंग एक्टिंग हाई कमिश्नर, इन सबको हिंदुस्तान से किक आउट किया गया। पहले हमने अपने हाई कमिश्नर को वापस बुलाया और यहां से किक आउट किया इनको, और यह संदेश दे दिया कि हिंदुस्तान किसी के साथ, Canada जैसे देश के साथ रिश्ता रखने में इंटरेस्टेड नहीं है, बिल्कुल नहीं है। कोई आपसे हमारा कोई ऐसा भी इकोनॉमिक रिश्ता नहीं है कि हिंदुस्तान को घाटा होगा, सब कुछ बंद कर देंगे आपको ही नुकसान होगा, पाकिस्तान जैसी हालत हो जाएगी। और आपको क्या लग रहा है कि अमेरिका के साथ वो हमेशा ही वो आई फाइव, आई फाइव की बात करते हैं और जी सेवन की बात करते हैं। अरे भाई जी सेवन के तुम लंगड़े टट्टू हो, आपने बर्बाद करके रख दिया Canada को। वहां का, वहां के जो लीडर ऑफ अपोजिशन है, जैसे राहुल गांधी को पप्पू कहते हैं, वहां कहते हैं वैको प्राइम मिनिस्टर, इंसेन, पागल, वैको। तो इस मीटिंग की बात जो बंद कमरे में हुई, Canada ने इसे पब्लिक किया, हिंदुस्तान ने एक्शन लिया। यही कहानी है लब भाव। ये मनमोहन सिंह का हिंदुस्तान नहीं है। क्या आप प्रेशर पॉलिटिक्स करोगे और सरकार यहां की दब जाएगी। इसके हवाले से क्या खबर, क्या प्रोपेगेंडा फैला रहा है ये Washington Post? Canadian official share details about the reference to Shah and other evidence with India's National Security Advisor Ajit Doval at a secret meeting in Singapore on Saturday. Doval made clear that India would deny any link to the Nijjar murder and any link to any other violence in Canada, no matter what the evidence was, a senior Canadian official said. Doval ended the Saturday meeting by asking his counterparts to treat the discussion as if it never took place, meaning they should refrain from issuing any public statement or acknowledgement of this gathering. साहब कह के आ गया कि जो बकवास आप लोग कर रहे हो, ये मैटर एंड्स here, हमारी तरफ से मामला ओवर है, ये मीटिंग कभी हुई नहीं, और अगर ये सारी चीजें बाहर आएंगी तो फिर हम कोई दूसरा कोर्स लेंगे, दूसरा कोर्स लेंगे।
दिक्कत क्या है कि Canada का जो ये वैको इंसेन सनकी पागल प्रधानमंत्री है, वो अपनी कुर्सी बचाने के चक्कर में, वहां चुनाव होने वाले हैं, तमाम सर्वेज आ रहे हैं, हार रहा है, लोग वहां का पप्पू कहते हैं उसको, Canada का पप्पू है जस्टिन ट्रूडो, और इसलिए उसे वोट चाहिए। वहां पे 18 सिख समुदाय के, और ज्यादातर उसमें जो है वो खालिस्तानी टाइप के लोग हैं, सिख समुदाय के सांसद हैं। अभी दो सप्ताह पहले वहां पे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस किसी तरीके से सरकार बची है, क्योंकि जसमीत सिंह ने अपना समर्थन जो है विड्रॉ कर लिया। जसमीत सिंह बनेंगे प्रधानमंत्री और खालिस्तानी बनेंगे प्रधानमंत्री वहां के Canada के, वो उस हिसाब से वो चल रहे हैं। तो खैर, आपकी इंटरनल पॉलिटिक्स अपनी जगह पे है, उसमें हिंदुस्तान को इन्वॉल्व करने की आप कोशिश करोगे तो ये हिंदुस्तान वो हिंदुस्तान नहीं है, बहुत करारा जवाब मिलेगा। आप देखते रहिए capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।